हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको इस वीडियो में। यह वीडियो शेरशाह सूरी से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट को रिवीजन करवाएगा। बस आपको इस वीडियो में बने रहना है। देखिए, छोटा सा वीडियो है दोस्तों, और शेरशाह सूरी से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट बहुत सारे परीक्षाओं में पूछा जाता है। आप सेट बनाते होंगे तो आपको शेरशाह सूरी से संबंधित बहुत सारे पॉइंट मिलता होगा सेट में। तो आज के इस वीडियो को देखने के बाद जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है वे कवर होने वाले हैं। पिछली वीडियो में हमने देखा था हुमायूं से संबंधित fast revision, हाँ उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं, आपको playlist में मिल जाएगा, playlist ही एक बना हुआ है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। देखिए शेरशाह सूरी है ना, यहाँ शेरशाह दिया है, सूरी तो लगाया जाता है क्योंकि सूर साम्राज्य के संस्थापक था और यह अफगान वंशीय था, अफगान वंशीय था और सूर साम्राज्य के संस्थापक था। देखिए कार्यकाल यहाँ पर दे रहा है 1540 से 1545। ये मुगल वंश जब चल रहा होता है और हुमायूं गद्दी पर होता है तब शेरशाह सूरी ने दिल्ली पर अटैक करके बिलग्राम और कन्नौज के युद्ध फाइनल रूप से 1540 में जीत करके ये हुमायूं को खदेड़ देता है और ये गद्दी पर बैठ जाता है और सूर साम्राज्य के संस्थापक बन जाता है, यानी सूर साम्राज्य की स्थापना करता है। हुमायूं 15 साल जंगलों में निर्वासित जिंदगी व्यतीत करता है, पिछली बार पिछली वीडियो में हमने देखा था। तो इसीलिए ये 1540 से स्टार्ट हुआ है। 1545, क्योंकि 1545 में कालिंजर के किले के जीतने के क्रम में इसकी मृत्यु हो गया था, इसीलिए 1545 यहाँ पर अंतिम डेट है, है ना। कुल मिलाकर कहें कि शेरशाह जब दिल्ली पर आक्रमण किया और गद्दी पर बैठा तब से मृत्यु तक यहाँ पर का, कार्यकाल दिया है, है ना, समझ गए। चलिए तो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है देखिए कि 1486 ईस्वी में किसी ने बोला कि इसका जन्म हुआ है। किसने? डॉक्टर के आर कानूनगो ने। डॉक्टर के आर कानूनगो के अनुसार शेरशाह का जन्म 1486 ईस्वी में हुआ था। परमात्मा शरण के विचार के अनुसार शेरशाह का जन्म 1472 ईस्वी में हुआ था। जन्म के बारे में दो व्यक्ति ने यहाँ पर अलग-अलग मत दिए हैं। जो मेन पॉइंट होने वाला है स्टार्ट, ये अब होने वाला है दोस्तों। देखिए फरीद खां, बचपन का नाम क्या था? फरीद खां, मोस्ट इंपॉर्टेंट। यह सूर वंश से संबंधित था, मोस्ट इंपॉर्टेंट, है ना। इनके पिता हसन खां, पिता का नाम क्या था? हसन खां। जौनपुर राज के अंतर्गत सासाराम के जमींदार थे। सासाराम का जमींदार था। सासाराम किसके अंतर्गत आता था? जौनपुर राज के अंतर्गत आता था, ठीक है। चलिए एक कहानी है दोस्तों कि फरीद खां ने एक शेर को एक ही तलवार के एक ही बार से जो है मार दिया था, सिर काट दिया था। तो तब से मोहम्मद बहार खां लोहानी ने फरीद खां को शेर खां की उपाधि से नवाजा था। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि फरीद खां को शेर खां की उपाधि किसने दिया, तो मोहम्मद बहार खां लोहानी ने। ठीक है दोस्तों, चलिए क्योंकि fast revision हो रहा है तो इसमें fast revision ही होगा और मेन मेन पॉइंट होगा, है ना। शेरशाह बिलग्राम का युद्ध चौदह सौ, पंद्रह सौ चालीस ईस्वी के बाद दिल्ली की गद्दी पर बैठा, है ना, और सूर साम्राज्य की स्थापना किया। ठीक है, शेरशाह की मृत्यु कालिंजर के किले को जीतने के क्रम में 22 मई 1545 ईस्वी को हो गया। 1545 याद रहे, 1545 में शेरशाह की मृत्यु हो गया। मृत्यु के समय वह उक्का नाम का अग्निशास्त्र चला रहा था। दोस्तों, एक अग्निशास्त्र चलाने के क्रम में जिसका नाम क्या था, उक्का, और कालिंजर के किले को जीतने के क्रम में शेरशाह की मृत्यु 1545 में हो गया। ठीक है, चलिए बहुत मेन मेन पॉइंट अभी आने वाले हैं दोस्तों, वीडियो में बने रहिए। देखिए कालिंजर के शासक किरत सिंह, बहुत सारे सेट में मिल जाएगा दोस्तों, देख लीजिएगा। कालिंजर के शासक कौन थे, तो किरत सिंह। आगे है शेरशाह का मकबरा सासाराम में है, है ना, झील के बीचों बीच में है दोस्तों, है ना, झील के बीचों बीच ऊंचे टीले पर सासाराम में शेरशाह का मकबरा है। ये आप देख सकते हैं, बिहार के सासाराम में मकबरा है शेरशाह का। चलिए, दो इमारत यहाँ पर बनवाए थे शेरशाह ने, रोहतासगढ़ का किला और किला एक कोहना जो दिल्ली में है, किला एक कोहना दिल्ली में है, और रो-, रोहतासगढ़ का किला का निर्माण किसने करवाया, शेरशाह ने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, शेरशाह का उत्तराधिकारी उसका पुत्र इस्लाम शाह, इस्लाम शाह पुत्र का नाम था दोस्तों, याद रहे, बहुत बार पूछा है कि शेरशाह का उत्तराधिकारी कौन हुआ, उसके पुत्र इस्लाम शाह, है ना। चलिए नेक्स्ट देखिए, भूमि मापन के लिए एक प्रणाली चला था सिकंदरी गजे, इसको गजे सिकंदरी भी बोल सकते हैं, सिकंदरी गज, है ना, या गजे सिकंदरी। 32 अंक वाला था ये, ये भूमि मापने की एक इकाई है जो किसने प्रयोग किया था, शेरशाह ने प्रयोग किया था। और एक था सन ए दंडी, सन, सन की दंडी, है ना, सन की दंडी, तो सन की दंडी और सिकंदरी गज किसने प्रयोग किया था, शेरशाह ने, किस लिए, भूमि मापन के लिए। चलिए, रुपया नामक सिक्का किसने चलाया दोस्तों, हर सेट में मिल जाएगा, देखिए हर सेट में मिल जाएगा आपको। रुपया नामक सिक्का किसने चलाया था, तो शेरशाह ने चलाया था। और जो रुपया नामक सिक्का था वह कितने ग्रेन चांदी के का था, 178 ग्रेन चांदी का रु-, रुपया था। और जो तांबे का दाम चला था वह था 380 ग्रेन तांबे का दाम। तो दोस्तों ये बहुत बार बहुत सेटों में मिला है, आप इसे याद कर लें। देखिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें छुपा हुआ है दोस्तों।
<clears throat> छुपा हुआ है दोस्तों, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है परीक्षाओं के लिए। चलिए आगे है, देखिए शेरशाह ने रोहतासगढ़ के दुर्ग एवं कन्नौज के स्थान पर शेरसुर नामक नगर बसाया था। शेरसुर नामक नगर बसाया था, ये भी इम्पोर्टेंट है। चलिए एक बटा तीन भाग क्या था दोस्तों? पैदावार का वसूला जाता था। क्या वसूला जाता था? टैक्स, जिसको टैक्स बोला जाता है। कितना था पैदावार का? एक बटा तीन भाग, याद रखिए। काबुलियत एवं पर्दा पठा, पट्टा प्रथा, काबुलियत एवं पट्टा प्रथा की शुरुआत शेरशाह ने करवाया था, इंपॉर्टेंट है काबुलियत एवं पट्टा प्रथा। और एक जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है यहाँ पर देखिए, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, शेरशाह ने 1541 ईस्वी में पाटलिपुत्र को पटना के नाम से पुनः स्थापित किया, है ना। मोस्ट इम्पोर्टेंट है दोस्तों, पाटलिपुत्र को पटना के नाम से पुनः स्थापित करने वाला शासक कौन है? शेरशाह। कब? 1541 ईस्वी में, इसे याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट, शेरशाह ने ग्रैंड ट्रंक रोड, जिसको जीटी रोड बोलते हैं दोस्तों, ग्रैंड ट्रंक रोड की मरम्मत करवाई। और आपको सेट में मिल जाएगा ना कि ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण किसने करवाया, तो उसका आंसर देता है शेरशाह। तो ग्रैंड ट्रंक रोड से संबंधित शेरशाह ही आता है आंसर। मलिक मोहम्मद जायसी, याद रहे मलिक मोहम्मद जायसी शेरशाह के समकालीन कवि थे, ये कवि थे शेरशाह के समकालीन। चलिए, डाक प्रथा का प्रचलन शेरशाह के द्वारा करवाया गया था। डाक प्रथा भी बहुत बार सेट में मिलता है दोस्तों। तो ये था शेरशाह से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट जो दोस्तों मैं आपको करवा दिया रिवीजन, है ना। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइएगा दोस्तों। मिलते हैं अगले पॉइंट में, अगले वीडियो में जो है रिवीजन के तौर पर अकबर को देखेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।